You're always on my mind. I'm by your side. No matter what, you know, I believe in you.
नमस्कार दोस्तों, terrace garden में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि रजनीगंधा की केयर कैसे की जाती है और उसे लगाने का क्या सही समय है, उसकी निराई गुड़ाई और उसकी सभी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि ये जो प्लांट है ये रजनीगंधा के दोनों ही प्लांट हैं और इसे इंग्लिश में ट्यूबारोजिया भी बोलते हैं। और इसकी जो आ, फ्लावर है, इसके फ्लावर जो है इसके महक के लिए विख्यात है। और जो इसकी केयर है बहुत हल्की केयर करके आप बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग प्राप्त कर सकते हैं। इसे आप चाहे तो पॉट में भी लगा सकते हैं, जैसा कि मैंने इसमें भी एक पॉट में लगाया है, इसमें भी मैंने पॉट में लगाया है। तो पॉट में लगाने से जो जो है कि आप इसे कहीं पे भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कहीं पे भी आप रख सकते हैं, क्योंकि जब ये फ्लावरिंग करता है तो इसकी जो खुशबू होती है पूरे आपके बागीचे, पूरे आपके Terrace Garden में आ, फैल जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है। आज की इस वीडियो में आप, आपको बताऊंगा कि आ, इसकी केयर कैसे की जाती है। सबसे पहले बात आती है कि आ, जो टिप्स की शुरुआत मैं करूंगा आज की, कि इसकी जो आ, मिट्टी है, जो इसकी पॉटिंग मिक्स है वो कैसी होने चाहिए और जो आ, इसकी पॉटिंग मिक्स में है कितनी मात्रा हम मिलाएं कि वो जो प्लांट है वो बेहतर हो और जो हरा भरा रहे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो प्लांट है मेरा बहुत ही हरा भरा है, ये देखिए, और ये भी प्लांट है। और जो आ, रजनीगंधा होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक सिंगल फ्लावरिंग में और एक डबल फ्लावरिंग में। तो जैसा कि आप ये देख सकते हैं ये जो प्लांट है थोड़ा डिफरेंट लग रहा है देखने में, देख लीजिए, थोड़ा जो इसका हाइट है थोड़ा कम लग रहा है, इसका जो हाइट जो है ज़्यादा जा रहा है, लेकिन इससे डिफरेंस आपको नहीं पता चलेगा। जो इसका फ्लावरिंग जब आएंगे तो आपको पता चलेगा। जब मैंने इसके कंद लगाए थे तो ये डबल फ्लावरिंग का है, जब ये फ्लावरिंग करेगा तो डबल पीटल जो होंगे डबल में आएंगे और इसके जो हैं सिंगल में आएंगे। तो सबसे बात आती है कि इसकी जो सॉइल होती है वो वेल ड्रेन होनी चाहिए, दोमट मिट्टी जो बलुई मिट्टी जो होती है वो होनी चाहिए। तो जैसे कि आप पॉटिंग मिक्स बनाएंगे तो उसमें आप पचास परसेंट दोमट मिट्टी जैसे कि बलुई मिट्टी आप यूज़ करेंगे, काव डंग यूज़ करेंगे और कंपोस्ट यूज़ करेंगे और उसे मिक्स करके आप इसके जो जैसे कि आप पॉट में लगाना चाहते हैं तो पॉट में सबसे पहले ड्रेनेज के लिए कुछ टूटे हुए गमले के टुकड़े या तो कुछ ऐसे यूज़ करें कि जिससे कि इसकी ड्रेनेज बनी रहे और उसमें आप पॉटिंग मिक्स भर के इसके जो है कंद से आप लगा सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं कि जो ये रजनीगंधा होते हैं इसे कंद से लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे इसके जो कंद हैं इसी को आप लगा सकते हैं। देखिए हमारे पास जो है ये ये सब कंद हैं जिसे मैंने हार्वेस्ट किया था दिसंबर के महीने में। और ये जो प्लांट है इसे मैंने जो फरवरी लास्ट में मैंने लगाया था। तो अभी जो जैसा कि देख रहे हैं कि फरवरी लास्ट अराउंड मैंने पंद्रह फरवरी के लगभग मैंने लगाया था। और ये जो प्लांट है बहुत ही फास्ट ग्रो हुआ दोनों ही प्लांट। और जो इसका आ, लगाने का जो सबसे अच्छा तरीका है और जो सबसे अच्छा मौसम है वो आप फरवरी से लेके मई लास्ट तक लगा सकते हैं, जिसमें इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छा होगी। और इसमें जो है कि ग्रोथ होने के साथ साथ और जैसे ही बारिश के सीज़न स्टार्ट होंगे तो इसकी जो है फ्लावरिंग आप थोड़ा मैच्योर हो जाता है प्लांट और फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाता है। तो आप इसके महक भी ले सकते हैं। और इसकी अभी सुंदरता भी, जो आप प्लांट देख रहे हैं इसकी सुंदरता भी देखते बनती है। जो इसका जो पत्ते हैं लगते हैं कि सो प्लांट है। आप अगर ऐसे भी रखा हुआ रहेगा तो लगता है कि सो प्लांट है। सबसे दूसरी बात आती है कि इसमें हम fertilizer क्या यूज़ करें, क्योंकि जो भी fertilizer हैं कोई भी प्लांट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। चाहे तो आप ऑर्गेनिक यूज़ करते हो या तो इनऑर्गेनिक यूज़ करते हो। ऑर्गेनिक में जो है आप कंपोस्ट यूज़ कर सकते हो, काउडंग यूज़ कर सकते हो, और इनऑर्गेनिक में जो है एन पी के और डी ए पी। तो इसमें मैं जो है नब्बे से सौ दिनों के अंतराल में, जैसे कि तीन महीने में आप एक बार ही इसमें एन पी के के आठ से दस दाने डालें, या तो आप इसमें कंपोस्ट मिला के या गोबर की खाद मिला के इसमें थोड़ी गुड़ाई कर दें, तो जिससे कि इस पौधे की बढ़वार थोड़ी होती रहेगी। तो मैंने जब इसे लगाया था तो इसमें मैंने थोड़ा सा काउ डंक और कंपोस्ट मिला दिया था, जिससे कि इसकी को, कोई भी खाद की ज़रूरत नहीं है। मैंने इसमें कोई भी इनऑर्गेनिक खाद यूज़ नहीं किया हूँ। आप अगर इसमें fertilizer यूज़ करना चाहते हैं तो ऑर्गेनिक में भी काउ डंक जो है डिकम्पोस्ट यूज़ कर सकते हैं, या तो आप एन पी के इसके एन पी के के जो हैं दस दाने आप इसके साइड साइड में थोड़ी गुड़ाई करके डाल सकते हैं, जिससे कि और बस आपको नब्बे से सौ दिनों मतलब कि तीन महीने के बीच में एक बार ही डालना है इस पौधे के लिए जो रजनीगंधा के पौधा है, और इसके लिए काफ़ी होता है।
बात आती
आती है कि इसकी गुड़ाई कब कब करें। गुड़ाई जो है वो आ, तीन महीने में एक बार ही करें, क्योंकि जो इसके रूट हैं रूट गुड़ाई करने से टूट भी जैसे कि फट भी सकते हैं। जो जैसे कि इसमें गुड़ाई करेंगे तो जो इसको रूट बल्ब हैं वो बनते रहते हैं, तो इसमें ज़्यादा गुड़ाई की ज़रूरत नहीं होती है। बस जो आप पॉटिंग मिक्स बनाते हैं उस टाइम ये ध्यान रखें कि जो मिट्टी है वो भुरभुरी बने, जैसे कि दोमट मिट्टी टाइप में, जिसमें कि जो जल जमाव है, जो पानी की जैसे कि हम वाटरिंग करते हैं वो जमना नहीं चाहिए, बस डायरेक्ट ये इसमें वाटरिंग हो और ये डायरेक्ट ड्रेनेज से निकल जाए, तो इस प्लांट के लिए बहुत ही बेहतर होगा, जिससे कि इसके रूट गलते नहीं हैं, इसके ट्यूब हमेशा ही हरा भरा रहेंगे और इसका प्लांट हमेशा ही अच्छा रहेगा और फ्लावरिंग बहुत ही जल्दी देगा। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो रजनीगंधा के बल्ब हैं हमारे पास हैं बाकी बचे हुए, इसमें भी जो है ये देखिए इसके आँख जो है ये निकल रहे हैं, जो इसका शूटिंग है स्टार्ट हो गया है इसमें भी और सभी में भी। तो मैं इसे भी जो बाकी के हैं सभी लगा दूंगा दूसरे पॉट में। फ्रेंड्स बात आती है कि इसमें वाटरिंग की, तो वाटरिंग आप इसमें बस दिन में बस एक ही बार वाटरिंग करें जब भी आपको करना है, क्योंकि इसमें वाटरिंग की आवश्यकता ज़्यादा नहीं होती। आप अगर वाटरिंग ज़्यादा करेंगे, जैसा कि आप ये भी देख सकते हैं प्लांट, और इस प्लांट में भी देख सकते हैं कि जो इसके सोइल है, देखिए कितने सॉफ्ट है सोइल। इसमें मैं वाटरिंग ज़्यादा बिल्कुल नहीं करता हूँ। वाटरिंग आप अगर ज़्यादा करेंगे तो इसके कंद जो है गल जाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल terrace garden को। और आपके मन में अगर कोई भी क्वेश्चंस हैं प्लांट से रिलेटेड तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। तब तक के लिए दोस्तों आप अपना और अपने प्लांट की केयर ज़रूर करें। Thank you दोस्तों, बाय बाय।